प्लीज सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन को दवाईए मेरे हिंदी लेक्ष्चर सबसे पहले देखने के लिए और यह फ्री है हलो बच्चों मैं मंजु कुमारी आज आप लोगों को क्लास नाइन कृति का भागवन का पार्ठ माटी वाली परहाने का कोईश्यन एंसर प्रश्न उत्तर परहाने जा रही हूँ और इससे पहले जो है मैं माटी वाली जो भी है पार्ठ उसका पूरा एक्स्प्लेनेशन की हूँ आप उसे देख लीजिएगा और अभी मैं आप लोगों को एक्जाम के लिए कुछ फ्वेस्चन आंसर बता रही हूँ तो माटी वाली जो पार्ठ है उसमें दिया है पहला क्वेस्चन की सहरवासी सिर्फ माटी वाली को नहीं उसके कंटर को भी अच्छी तरह पहचानते हैं की समझ में हुए कौन से कारण होंगे जिसके रहते माटी वाली को सब पहचानते थे तो आप उतर यह दे सकते हैं कि सहरवासी माटी वाली तथा उसके कंटर में को इसलिए जानते होंगे क्योंकि पूरे तीरी सहर में केवल वही अकेली माटी वाली थी जिसका कोई प्रतिय लोगी नहीं था, मतलब एक ही वह बेचती थी, वही सब के घरों में लिपने वाली लाल मिट्टी दिया करती थी, लाल मिट्टी सब को जरुरत होती थी, इसलिए सभी उससे जानते थे, क्योंकि लाल मिट्टी से चुल्धा बनाते थे, घर को लिपने का काम एकदम में जो है, शिमेंट घर में लगे हुए मिलते हैं, लेकिन उस टेम में जो है, मिट्टी से ही घर की लिपाई पोताई होती थी, इसलिए मिट्टी बहुत जरूरी था, तो सब उसके ग्राहक बन गये थे, वह पिछले अनेक बड़सों से सहर की शेवा कर रही थी, इस कारण स सभाविक रूप से सभी लोग उसे जानते थे, माटी वाली की गरीवी, फटे हाली और विचारगी भी उसकी पहचान का एक कारण रही होंगी, मतलब गरीवी के कारण उसको यह काम अपनाना पराब, आगे का question दूसरा यह है, कि माटी वाली के पास अच्छे या बूरे भा का पेट उसका जो पती थे, उसका पेट कैसे भड़ेंगे, और अगर उसे गाउं छोर कर जाना परा तो फिर गुजारा कैसे चलेगी, अब तक तो माटा खान उसकी रोजी रोटी बना हुआ था, वहां से उजरने के बाद उसका क्या होगा, यह समस्या उसे ऐसा पागल बन आप यह है कि भूख मिठी की भोजन मिठा से क्या अविप्राय है, तो इसका उतर आप दे सकते हैं कि इस प्रश्म में यह तथे चिपा हुआ है कि भोजन मिठा या स्वादिष्ट नहीं हुआ करता है, वह भूख के कारण स्वादिष्ट लगता है, इसलिए रोटी चाहे रूखी हो या साक के साथ या चाय के साथ वह भूख के कारण मिठी प्रतित होती है, क्योंकि जब हमें भूख लगती है, तो हर चीज खाने में अलग ही होता है, अता है रोटी के स्वाद का वस्टिवी कारण भूख होती है. अब इसमें प्रश्ण यह भी आ सकता है कि पुर्खों की गारी कमाई से हासिल की गई चीजों जब मालकिन बोलती है माटी वाली को जब चाय पिने के लिए देती है माटी वाली को मालकिन तो मालकिन यह बोलती है यह प्रश्ण आपको आ सकता है कि पुर्खों की गारी कमाई से हासिल की गई चीजों को हराम के भाव बेचने को मेरा दिल गवाही नहीं देता मालकीन के इस कथन के आलोक में विराशत के बारे में अपने विचार व्यक्त कीजिए अगर यह प्रशना आएगा तो आप क्या दे सकते हैं कि अगर मालकीन कहती है कि उस अपने पुर्खों की सब चीजों से मोह है क्योंकि पुर्खे जो होते हैं मा, माता, पिता, या दादाजी, नाना जी ये सब जो पुर्खे हो गए हैं उनका दिया हुआ समान जो है वह बहुत ही यादगार होता है उसको लोग शम्हाल के रखता है इसलिए बोल रही है कि पुर्खों की सब चीजों से मोह है ना जाने उसके पुर्खों ने कितनी मेहनत से पेट काट करके चीजे बनाई हो पेट-kaट-kaट करके मतलब एक-एक पैसे बचा करके मन पसंद चीजों से अगर खाने का भी मन होता होगा तो खाना ही पाते होंगे उस चीज को खरीदने के लिए और इतने कश्च से एक-एक पैसे को बचा करके जब कोई समान खड़िते हैं, इसलिए उन चीजों को सुरक्षित रखना जरूरी है, उन्हें बेचना वह भी बहुत सस्ते में बेच देना बहुत ही गलत बात है, मेरे विचार से मालकिन की बातों में शत्यता है, हमें जहां त अगर जान पर शंकट आ जाये तो पुर्खों की समपती को बेचने से इनकार नहीं, मतलब कहने का यह है कि जब कोई कश्ट आ जाये, ऐसा परिस्थिती आ जाये, तब हमें बेचना चाहिए, सहस्वभाविक स्थितियों में हमें उसे सुरक्षित रखना चाहिए, अब प्र आप उत्तर यह दे सकते हैं, कि माटी वाली का रोटियों को इस तरह गिनना बताता है कि वह बहुत गरीव है, उसके पास पेट भरने के परियाप शाधन नहीं है, वह रोज कमाती और खाती है, इससे यह भी पता चलता है कि उसे केवल अपना ही नहीं, अपने बुरह पती क के भी स्वस्त का चिंता है, उसका भी पेट का चिंता है, उसे भरना होता है, इसलिए उसे रोटियों का बरावर हिशाब रखना पड़ता है, और आगे प्रस्रिया है कि आज माटी वाली बुढ़ें को कोरी रोटियां नहीं देगी, इस कथन के आधार पर माटी वाली के हि लोगी नहीं रहा, वह पूरी तरह अपनी पत्मी पर निर्भर हो चुका है, इसलिए माटी वाली उसका पूरा ध्यान रखती है, वह खुद खाने से पहले उसके लिए बचा कर रखती है, उसमें अपने जीवन साथी के प्रति गहरा प्रेम और लगाओ है, सस्तो यह है कि दैनिय दसा में पहुंचा है, वह पती के प्रति सदे हो उठी है, अब आगे प्रशन यह भी आ सकता है कि गरीब आदमी का श्मशान नहीं उजारना चाहिए, यह जो बोलती है माटी वाली, इस कथन का आसे आप सपष्ट कीजिए, इसका उतर आप एंसर यह दे सकते हैं कि इस कथन का आसा यह है कि गरीब आदमी का रहने का ठीकाना नहीं चीनना चाहिए, गरीब आदमी अपने अस्थान से उजर कर दूसरे अस्थान पर बसने में समर्थ नहीं होता क्योंकि उसके पास एक पैसे भी नहीं होते हैं, इसलिए अगर वह अपने मूल अस्थान से अधिकार होना चाहिए, उसे अंतिम यात्रा अर्थात अश्मशान तक वही रहना चाहिए, जहां का वह मूल निवासी है, अब आगे एक प्रश्निया भी आ सकता है, कि माटी वाली के आधार पर माटी वाली का चरित चितरन कीजिए, माटी वाली के बारे में भी आपको करती है, लिखिए, तापिया दे सकते हैं कि माटी वाली कहानी की नाई का मिट्टी वेजने वाली इस्त्री है, वह टीहरी सहर से 3-4 किलोमीटर दूर एक निर्जन अस्थान पर अपने बूर्हे पती के साथ रहती है, उसका पती कमजोर और शक्त है, उसके चरित्र की विश अब पती परायन कैसे है, माटी वाली पती परायन इस्त्री है, वह श्वंग बहुत गरिब और लाचार है, नारी होने के नाते उसे किसी सहारे की आवश्यक्ता होनी चाहिए, परन्तु वह श्वंग बूर्हे पती का सहारा बनकर जीती है, क्योंकि उसके बूर्हे पती जो दो रोटी पाने पर वह पहले एक रोटी पती के लिए बचाती है, फिर खूद खाने की बात सोचती है, तिन रोटियां पाने पर तो उसे लगता है कि वह बुढ़े को गदगद कर देगी, मतलब खुस हो जाएंगे उनके पती, वह उसके लिए प्याज की पकोडियां बनाने का भी प्रवंद करती है, उसकी यह पारिवारिक भावना प्रसंशनी है, अब करमठ और साहसी किस रूप में है, माटी वाली दिन रात मिट्टी खोदने और उसे बेचने के काम में लगी रहती है, उसे वापस लोटते लोटते अंधेरा हो जाता है, फिर वह अकेले जंगल इलाके में आती जाती है, वह साहसी इस्त्री है, अब लोग प्रिया कैसे हो गई है, अब लोग प्रिया माटी वाली का सभाव इतना कुमल और बिनम्र है, कि वह सब लोग उसे श्वेंग चाय रोटी दे देते हैं, वह सब की चहती बन गई है, सब लोग उसको चाहते हैं, उसे चाला की छूबी नहीं गई है, मतलब उसके अंदर कोई भी छल कपट नहीं है, इसलिए वह सब को बहुत कम दाम पर मिट्टी दे जाती है. अब माटी वाली को सब लोग क्यों जानते हैं? यह दे सकते हैं, माटी वाली टिहरी के सब लोगों की आवर्शक्ता पूरी करती है, वह सब के घरों के लिए चिकनी लाल मिट्टी का प्रवंध करती है, मिट्टी लाने वाला कोई और ब्यक्ति टिहरी में नहीं है, अतो वह सकता है कि लाल मिट्टी टिहरी वासियों के क्या काम आती है आप आंसर दे सकते हैं कि लाल मिट्टी टिहरी वासियों के दैनिक जीवन के लिए बहुत ही उपयोगी है टिहरी वासि रसोई बनाने के वाद अपने चुले चौके को लाल मिट्टी से ही लीपते हैं इसके अतिरि अब question और यह भी आ सकता है कि टीहरी में रहने वाले सब लोग माटी वाली के ग्राहक क्यों बन जाते हैं अब answer दीजी आप कि टीहरी नगर के लोगों के घरों में चुले चौके चिकनी मिट्टी से लिपे जाते हैं परन्तु नगर में जो मिट्टी उपलब्ध है वह रेतिल गई माटा खान की चिकनी मिट्टी को पाकर बहुत प्रशन होते हैं जो भी एक बार मिट्टी लेता है हमेशा के लिए उसका ग्राहक बन जाता है अब प्रशन एक यह भी आ सकता है कि टीहरी के लोग माटी वाली को खाने के लिए रोटी चाय आदि क्यों दे देते हैं तो वह बहुत गरीब भटे हाल और लाचार दिखाई देती हैं इसी लाचारी को देखते हुए लोग जो हैं दयाबस उसे रोटी खिलाना नहीं भूलते हैं उसे क्योंकि दिन भर उसे काम करना पड़ता है उसे टैम ही नहीं रहता है अपने लिए खाना बनाने का तो यह क्यों छिपाई थी आप एंसर देंगे कि माटी वाली का पती बूरहा और लाचार है वह दिन भर माटी वाली के लोटने और भोजन करने की प्रतिक्छा करता रहता है माटी वाली के मन में भी सदा उसका ध्यान बना रहता है अतह दो रोटियां मिलने पर वह एक रोटी अप इसलिए वह रोटी को छिपा लेती है अब आगे प्रश्ण पुनर्वास के लिए माटी वाली को किस समस्या का सामना करना परा है तो आप एंसर दे सकते हैं कि सरकारी पुनर्वास के लिए पुनर्वास का मतलब है दूसरे जगह जो घर बनाएगी तो उसके लिए कागजी प्रमानों की आवर्शकता थी माटी वाली बिल्कुल अनपर और दलित महिला है उसके मन अपने नाम तो कोई जमिन नहीं थी न जायदात न कोई ठीकाना माटा खान से मिट्टी खोदना और उसका प्राकृतिक खोदना भी उसका प्राकृतिक अधिकार था कानूनी नहीं अता पुनर्वास के मामले में वह बिल्कुल लाचार और निरुत्तर हो गई उसके सामने भविष्च के ठीकाने का संकट खरा हो गया अब कोईश्चन एक और यह भी आ सकता है कि माटी वाली के हिर्दा में अपने बूर्हे के प्रतिकैशा भाव था आप दे सकते हैं माटी वाली के हिर्दय में अपने बूर्हे के प्रति अत्यंत प्रेम और आत्मियता और करुना का भाव था, वह उसे रोटी खिला कर प्रसंद करना चाहती थी अब कुश्यन एक यह भी आ सकता है कि टीरी बांध पुनरवास के सहव और माटी वाली इस्त्री के मद्ध हुई बात्चित इस प्रकार की बांध योजनाओं पर कैसे प्रसंद चिन लगाती है समझाईए तो आप एंसर देंगे कि पुनरवास के सहव को कागजी करवाई पूरी करनी है जबकि माटी वाली के पास कोई कागज नहीं है उसके पास अपनी जोपरी में रहने का केवल प्राकरतिक हक है इस समाद को सुनकर हमें लगता है कि कोई भी सरकारी योजना गरीबों को उजार कर नहीं बनानी चाहिए सबसे पहले उजरने वाले लोगों की जीवन सुरक्षित करने चाहिए आसा है आप समझ गए होंगे अगर यह आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो सबस्क्राइब करना नहीं बूलेंगे और बिल आइकन को जरूर दवाईएगा और अगर पसंद आए तो लाइक करेंगे और कोई भी सुझाओ या कुछ भी अगर आपको प्रस्तर अगर हमसे पूछना है तो मेरे नीचे दिये गए कॉमेंट्स बॉक्स में आप लिखेंगे धन्यवाद